हेलो गाइस, WEALTH EXPRESS में आपका हार्दिक स्वागत है। तो गाइस आज सैटरडे का दिन है और आज 12 तारीख यानी कि दशहरा का दिन है, तो आप सभी को विजयादशमी की हार्दिक शुभकामनाएँ। तो गाइस आज सैटरडे को अपने तीन multibagger stock लेके आते हैं जो आने वाले 3 से 12 महीने अच्छा रिटर्न दे सकते हैं। वीकली चार्ट के ऊपर एनालिसिस करते हैं जहां पे अपने को छोटा सा स्टॉप लॉस लगता है, फंडामेंटल भी कंपनी अच्छी होती है। ऐसे स्टॉक में अगर आप पोजीशन बनाते हो तो आपको रिवॉर्ड अच्छा मिल सकता है। आप निफ्टी से कंपेयर मत करो, मा-, मार्केट में समझो कि एक साल में निफ्टी पाँच दस, पाँच दस परसेंट की मूवमेंट देगी, तो ये स्टॉक आपको फिफ्टी सिक्सटी परसेंट की मूवमेंट भी दे सकते हैं। तो ऐसे तीन स्टॉक बताऊंगा, वीडियो पूरा देखना ताकि आपको समझ में आए इसके पीछे का लॉजिक क्या है। और उसके अलावा गाइज आपको करना क्या है, डिस्क्रिप्शन में जाके Telegram चैनल ज्वाइन करके रखना है। उससे क्या होगा कि लाइव मार्केट में आपको जो भी अपडेट होगी सबसे पहले आपको यहाँ पे मिलती रहेंगी। और गाइज आज दशहरा का दिन है तो अपने जो coming momentum swing trading webinar आ रहा है उसमें डिस्काउंट है 40% का। अगर आपको ऑप्ट इन करना है तो सिर्फ वो आज के दिन रहेगा, तो वो आपको ध्यान में रखना है। कल से इसका प्राइस इंक्रीज होकर 2000 हो जाएगा। तो अगर आपको 40% का लाभ लेना है, डिस्काउंट यहाँ पे कोड मिला है वो आप जाके अप्लाई करोगे तो आपको सीधा 40% लेस हो जाएगा। बहुत बढ़िया स्ट्रेटजी है और वो भी नॉमिनल चार्ज में। अगर आप ये ले लेते हो उसके बाद आपको इंट्राडे करते हो या तो स्टॉक ऑप्शन करते हो, कुछ भी पोजिशनल ट्रेड करते हो तो भी आपको सब कुछ उसमें एक ही स्ट्रेटेजी में सब कुछ मिल जाएगा। तो ये आपको ध्यान में रखना है। तो आपको डिस्काउंट का लाभ लेना है तो ये कूपन कोड यूज़ कर सकते हो। अभी अपने चलेंगे तीन स्टॉक जो आने वाले 3 से 12 महीने में अच्छा रिटर्न दे सकते हैं। उससे पहले गाइज अपने हर फ्राइडे को क्या करते हैं, स्ट्रेटेजी का वीडियो डालते हैं। स्ट्रेटेजी का वीडियो यानी कि यहाँ पे आप अलग-अलग टाइप की स्ट्रेटेजी में लेके आता रहता हूँ। तो कल के स्ट्रेटेजी में कैसा नौ, नौ पंद्रह से नौ तीस तक आपको मिल जाएगा कि कौन सा स्टॉक मोमेंटम रह सकता है, इंट्राडे trading के लिए कौन से स्टॉक में आप बेट लगा सकते हो, तो ये सब आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो ये स्ट्रेटेजी के अगर देखी नहीं है तो जाके वीडियो देख सकते हो, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। तो अभी अपने चलेंगे पहला स्टॉक जो आने वाले 3 से 12 महीने में अच्छा रिटर्न दे सकता है, यहाँ से बाउंस बैक आने के बहुत अच्छे चांस है। तो स्टॉक का नाम रहेगा बीसीएल इंडस्ट्री। बीसीएल इंडस्ट्री जो वीकली चार्ट के ऊपर एनालिसिस करेंगे, फंडामेंटल भी अच्छी कंपनी है, प्राइस एक्शन भी आपको इंडिकेट कर रहा है कि स्टॉक में यहाँ से रिवर्सल आ सकता है। और आपको ये ध्यान में रखना है कि प्राइस एक्शन हमेशा पहले चलता है, उसके बाद कोई भी कंपनी में न्यूज़ आती है या तो कुछ भी अच्छा होने वाला तो वो बाद में होता है। तो प्राइस एक्शन से आप डिसीजन ले पाओगे कि स्टॉक में क्या होगा आने वाले टाइम में। तो यहाँ पे देखोगे तो वीकली चार्ट के ऊपर अपने एनालिसिस करेंगे, स्टॉक का स्ट्रॉन्ग सप्लाई जोन बोल सकते हो इसको आप। ब्रेकआउट कैंडल, उसके बाद रिटेस्ट किया, फिर से ऊपर गया, फिर से रिटेस्ट किया, फिर से ऊपर गया, फिर से रिटेस्ट करने यहाँ पे आ रहा है। तो यहाँ से क्या हो सकता है, स्टॉक नीचे आएगा तो उसको फिर से ट्रेंड लाइन का भी सपोर्ट मिल सकता है। यहाँ पे देखोगे तो ट्रेंड लाइन का सपोर्ट है, यहाँ पे भी ट्रेंड लाइन का सपोर्ट है, तो स्टॉक यहाँ पे गिरेगा तो भी उसको ट्रेंड लाइन का सपोर्ट मिलेगा और यहाँ से फिर से बाउंस बैक कर सकता है।
अभी आपको ये ध्यान में रखना है कि स्टॉक अभी कंसोलिडेशन में चल रहा है, पिछले छः सात महीने से कंसोलिडेशन में चल रहा है, तो यहाँ से मे बी दो चार महीने और भी चल सकता है, लेकिन यहाँ से ऊपर की साइड जब भी रैली स्टार्ट होगी तो वो आपको एक या दो महीने में रिटर्न दे सकता है। 120 के टारगेट आने वाले तीन से बारह महीने में स्टॉक दिखा सकता है। अभी 57 के आसपास चल रहा है। तो अभी आपको स्टॉप लॉस कहाँ पे लगाना है? अगर समझो कि आप इसमें एंट्री करते हो तो स्टॉप लॉस लगाने भी बहुत ज़रूरी है। तो इसके नीचे यानी कि 45.5 के नीचे वीकली क्लोज देगा तभी आपको एग्जिट करना है, क्योंकि यहाँ पे स्टॉक गिरेगा तो डिमांड जोन का भी सपोर्ट है और ट्रेंड लाइन का भी उसको सपोर्ट मिलेगा, तो गिरने के बहुत कम चांस है, ऊपर जाने के ज़्यादा चांस है। फंडामेंटल भी इंडिकेट कर रहा है कि स्टॉक में अच्छे रिजल्ट आ सकते हैं और स्टॉक ऊपर भाग सकता है। तो अभी आपको इसमें सीएमपी पे एंट्री कर सकते हो, 120 का टारगेट आने वाले तीन से बारह महीने में स्टॉक दिखा सकता है। कौन से सेटअप के हिसाब से अपने एंट्री करेंगे? सप्लाई डिमांड सेटअप पे, और दूसरा है ट्रेंड लाइन का सपोर्ट। अगर स्टॉक यहाँ से नीचे गिरा तो उसको ट्रेंड लाइन का सपोर्ट भी मिल सकता है। तो ये पहला स्टॉक हो गया जो वीकली चार्ट के ऊपर एनालिसिस किया। <clears throat> अभी गाइज मैं आपको दूसरा स्टॉक बताऊंगा जिसका नाम है grauwell। grauwell में आप ध्यान से देखोगे तो आपने लास्ट ईयर भी यानी कि यहाँ से करीब तेरह चौदह महीने पहले भी ये स्टॉक को दिया था। अभी मैं आपको इसका ये लेवल बताता हूँ ताकि आपको समझ में आए। तो grauwell में आप ध्यान से देखोगे तो कौन सी डेट पे देख दिया था आपने, जुलाई 2008, जुलाई सॉरी आठ जुलाई 2023 को दिया था। grauwell कौन से लेवल पे दिया था, 110 के आसपास दिया था। स्टॉक अभी भी 110 के आसपास चल रहा है। तो बहुत सारे लोग ऐसा सोच रहे होंगे, क्योंकि हर बार मुझे कभी ऐसी भी कमेंट आती है, लेकिन वो देखते नहीं है कि उसमें कॉर्पोरेट एक्शन क्या हुआ है, कंपनी ने कुछ स्प्लिट किया है, बोनस दिया है, वो सब कुछ नहीं देखते। वो सीधे ऐसे कंपेयर करते हैं जैसे कि grauwell सोचेंगे कि अरे बारह तेरह महीने पहले भी 110 पे, अभी भी 110 पे, तो स्टॉक ने क्या परफॉर्मेंस दिया दो मतलब बारह तेरह महीने में। तो ऐसा नहीं होता गाइज। ये स्टॉक अपने जब दिया जुलाई में 2023 में दिया, उसके बाद स्टॉक ने कंपनी ने क्या किया था, फरवरी 2024 में बोनस अनाउंसमेंट किया था वन इज टू वन के हिसाब से। यानी कि क्या हो जाता है, वन इज टू वन होता है तो उसका प्राइस आधा हो जाता है। <clears throat> तो अभी स्टॉक का प्राइस कहाँ पे चल रहा है, 109 के आसपास चल रहा है। तो आप इसको समझ सकते हो कि अभी अगर बोनस शेयर नहीं कंपनी डिक्लेयर करती तो क्या होता, अभी इसका प्राइस 210 के आसपास चलता। तो ये आपको ध्यान में रखना है, जब भी स्प्लिट या तो बोनस कंपनी में आता है तो वो प्राइस एक्सेस हो जाता है। वन इज टू वन यानी कि इसका प्राइस आधा हो गया था। तो ये आपको ध्यान में रखना है, ओरिजिनल इसका प्राइस 210 चल रहा होता है अगर बोनस डिक्लेयर नहीं किया होता तो। तो ये आपको ध्यान में रखना है। तो अभी स्टॉक में करना क्या है आपको, यहाँ पे अपसाइड में 200 के लेवल दिखा सकता है 109 चल रहा है। 2008 में उसने 95 का हाई मारा था, उसके बाद स्टॉक गिरते गिरते सीधा नीचे कहाँ पे आ गया, बहुत नीचे आठ दस रुपये तक आ गया था। उसके बाद यहाँ से चालू किया, ऊपर गया, फिर से रिजेक्शन लिया, फिर से ऊपर गया और यहाँ पे ट्रेड कर रहा है। अभी बहुत सारे लोग को ऐसा डर लग रहा होगा कि स्टॉक तो यहाँ पे 20-25 रुपये वाला स्टॉक सीधा 109 हो गया तो अभी स्टॉक गिरेगा, लेकिन गाइज ऐसा नहीं होता। उसके पीछे का भी मैं आपको लॉजिक समझाऊंगा। पहले अपने लेवल देख लेते हैं, उसके बाद, बाद आपको लॉजिक समझाता हूँ। तो 95 का आपका स्टॉप लॉस लगाना है, इसके नीचे वीकली क्लोज देगा तभी एग्जिट करना है। 200 के लेवल 3 से 12 महीने में स्टॉक दिखा सकता है। अगर यहाँ से स्टॉक गिरेगा तो उसको ये डिमांड जोन बन जाएगा और वो मंथली चार्ट के ऊपर जब भी सप्लाई डिमांड होता है तो वो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम करता है। तो अभी अपने इसको मैं स्क्रीनर पे लेके चलूंगा और बताऊंगा कि कंपनी में क्या हो रहा है। इकतीस के पी पे मिल रहे हैं, आर ओ सी भी देखोगे तो 26 के है, तो वो अच्छा साइन है कि कंपनी में कुछ ना कुछ अच्छा हो रहा है। और आप ध्यान से देखोगे तो ईयरली उसका प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट देखोगे तो आपको पता चलेगा ऑल टाइम हाई के आसपास उसका सेल्स चल रहा है। यहाँ पे देखो 1133 करोड़ के आसपास चल रहा है। और नेट प्रॉफिट भी देखोगे तो 79, 113, 146, 160, तो ये उसका ऑल टाइम हाई के आसपास प्रॉफिट भी चल रहा है। तो जब भी कोई स्टॉक ऑल टाइम हाई के आसपास चलता है तब अगर आपको डिसीजन लेना है कि ये स्टॉक ऊपर जाएगा कि नहीं जाएगा तो आप उसका पिछले 4-5 साल का प्रॉफिट देख सकते हो। अगर वो अप ट्रेंडिंग है और उसका सेल्स भी अप ट्रेंडिंग है तो आप डिसीजन ले सकते हो कि स्टॉक और भी ऊपर जा सकता है। तो ये क्लियर हो गया। तो इसका प्रॉफिट में आप देखोगे तो अर्निंग पर शेयर भी अप ट्रेंडिंग है, तो इसमें आप बेट ले सकते हो क्योंकि आपका रिस्क कितना है, छोटा सा रिस्क है, 10 12 15 परसेंट का रिस्क है, लेकिन रिवॉर्ड आपको यहाँ से अच्छा मिल सकता है। तो ग्रोवेल में पोजीशन बना सकते हो सी एम पी है। अभी गाइज मैं आपको तीसरा और आखिरी स्टॉक बताऊंगा जिसका नाम है ई आई एच एसोसिएटेड होटल्स। तो अभी इसको करना क्या है, ओबेरॉय फैमिली इसको होल्ड करती है, तो इसके स्टॉक का नाम यहाँ पे देख सकते हो E I H associated hotel stock का नाम है। मंथली चार्ट के ऊपर एनालिसिस कर रहे हैं तो मंथली चार्ट में आप ध्यान से देखोगे तो स्ट्रॉन्ग सप्लाई जोन था, उसके बाद स्टॉक गिरा, उसके बाद फाइनली ब्रेकआउट देके ऊपर गया, रिटेस्ट करने नीचे आया, फिर से ऊपर गया। अगर स्टॉक यहाँ से नीचे आएगा तो फिर से रिटेस्ट करके फिर से ऊपर जा सकता है। तीन सौ, थ्री नाइन्टी नाइन के यानी कि 400 के आसपास चल रहा है, 310 के नीचे वीकली क्लोज देगा तभी आपको एग्जिट करना है। स्टॉप लॉस थोड़ा सा बड़ा आ रहा है लेकिन आपको कंपनी अच्छी है, फंडामेंटल भी अच्छा है, तो यहाँ से ऊपर की साइड अच्छी रैली 600 के लेवल 3 से 12 महीने में स्टॉक दिखा सकता है। मंथली चार्ट के ऊपर एनालिसिस किया और कौन सा एनालिसिस सेटअप कौन सा है, सप्लाई डिमांड के हिसाब से यहाँ से स्टॉक में बाउंस बैक आने के बहुत हाई चांस है क्योंकि ये स्टॉक का सप्लाई जोन था, ये स्टॉक का अभी डिमांड जोन हो गया।
तो ये अपना तीसरा और आखिरी स्टॉक हो गया जिसमें अच्छी रैली आ सकती है, लेकिन आपको डिसिप्लिन के साथ ट्रेड करना है और 310 के नीचे वीकली क्लोज दे तो एग्जिट करना है। तो अभी सीएमपी पे आप ऐड कर सकते हो। अगर समझो कि स्टॉक यहाँ से गिर के 350 के आसपास आ गया तो वहाँ पे आप एवरेज भी कर सकते हो, वहाँ से भी बाउंस बैक आने के बहुत हाई चांस है। तो गाइज मैंने आपको टोटल तीन स्टॉक बता दिए। पहला स्टॉक है बीसीएल इंडस्ट्री, दूसरा स्टॉक है ग्रोवेल और तीसरा स्टॉक है ई I H associated hotels. तो तीनों स्टॉक अच्छे डिसिप्लिन के साथ ट्रेड करना है। वीडियो देखने के बाद अगर आपको कुछ एनालिसिस में समझ आया हो, हेल्पफुल लगा है, तो क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। तो guys thank you very much, bye bye, take care. कल मिलते हैं नए वीडियो में, bye bye, take care, thank you.